जुल्मी जब तक जुल्म करेगा सत्ता के गल्यारों से जुल्मी जब तक जुल्म करेगा सत्ता के गल्यारों से चप्पा चप्पा गूझ उठेगा इंकलाव के नारों से नमस्कार साथियो साथियो मैं राजुय आदव आग्रा मंडल अद्यच भारतिय किसान संगठ है साथियो मैं कल न्यूज देख रहा था और उस न्यूज में मैंने देखा दिल्ली MCD चुनाव में 130 से उपर सीटें जीतने वाली आम आदमी पार्टी 106 सीटें जीतने वाली भारती जन्ता पार्टी इन दौनों का स्टेंडिंग कमेटी का जो चुनाव की पिक्रिया था वो मैंने पूरी तरह से देखा भारती जन्ता पार्टी के पास बहुमत नहीं है उसके बाद भी सबसे पहरे औनोंने मेर अपना बनाने की कोषिस की डिप्टी मेर अपना बनाने की कोशिस की अब मेर की जो इस्टेंडिंग कमेटी होती है उसमें भी गहात लगाने की कोशिस की साथी साथ बिपच्छ पर बुरी तरह से हमलावर है भारती जनता पार्टी सरकार गुजरात चुनाव में जहां 13% बोट पाकर आम आदमी पार्टी गुजरात की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी वनके उभरी तो उसने भारतीय जनता पार्टी के मुखिया मानिय नरेन दामोदर दास मोदी जी का सुख चैन छीन लिया है मोदी जी का आईटी सेल और देश के प्रतिभा संपन संस्थान जैसे की आईडी और सीबियाई उन्हीं के इसारे पर विपच्च के सभी नेताओं को उन पर सीबियाई के द्वारा आईवी के द्वारा निसाने पर लिया जा रहा है देश के इतिहास में ऐसा पहली बार है कि विपच्च ही खतम कर दो लोकतंत्र ही खतम कर दो डेमोक्रेसी ही खतम कर दो मैं माननिय योगी जी से मैं माननिय मोदी जी से मैं माननिय साहा जी से हाँ जोड़कर बिंती करना चाहता हूं कि इस तरह की राजनीती बंद कर दीजिएगा इस तरह की राजनीत आप जैसे राजनीताओं को सुभा नहीं देती जिस तरह से आम आदमी पार्टी की सरकार अपने काम गिनाती है काम दिखाती है हमने खुद देखा है दिल्ली के अंदर महला क्लिनिक की सुभधाएं नमर एक की है दिल्ली के अंदर माताओं बहनों के लिए डीटीसी बस फ्री सुभधा नमर एक की है दिल्ली के अंदर education मैंने खुद बहां के बच्चों को कोचिंग पढ़ाया है मुझे पता है नमर एक के बच्चे बहां पर परिच्छा फल यानकी जो result रहता है वो 99% से भी उपर जाता है तो आप भी दिखाईए ना आपके इतने सारे राज्य हैं मैं मानिय भारती जनता पार्टी के प्रतनेधियों से पूछना चाहता हूं कि आप भी अपने कुछ स्कूल ऐसे दिखाईए जहां पर इस तरह का result रहता हूं कि सब जानते हैं कि देश के सब्सेश्च शिच्छा मंत्री मानिय मनी से सोद्याजी को कि जेल भीजने के लिए ग्रफ्तार कर लिया है कैसे भी करके इन पर सीबी आई डालो इडी करवाओ और इन्हें जेल भी यह पूरी तरह से सरमसार करने देने वाली ग्रफ्तनाएं मैं यह नहीं कहता कि आप जांच करिए अगर कोई भी आम आदी पार्टी का पताजिकारी जांच के घेरे में पाया जाता है इस तरह करिए या इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जो स्कूल बना रहा है जिसने सिच्छा करांती लाई पूरा विश्य जिनके स्कूल देखने जा रहा है आप उन्हों पर कर रहे हैं आप दिल्ली के 25 लाख लोग जो इन इसकू मुद्या सरकार भारती जंता पार्टी की सरकार से कहना चाहता हूं कि आप एक वारा अच्छे से जांच कर लीजिए उसी के पास किसी को गिर्पतार करें आपने सतेन्द जैन जी आपने मनीश सोधिया जी और ऐसे ही आपने समांजबादी पार्टी के बहुत सारे प्रितन किया था उसे पूरा करें किसानों पर जो मुकद में चल रहे हैं फरजी मुकद में वापस आपने कहा था ले लिए जाएंगा अभी तक नहीं लिए गए और ग्रह राजमंत्री के बेटे को अभी तक फासी नहीं ली गए हम सभी चाहते हैं उसे फासी मिले जल्दी से करें